आज हम बनाएंगे अमृतसर का बहुत ही famous street food paneer bhurji, जिसे पाव या ब्रेड के साथ सर्व किया जाता है। इसे बनाने का एक यूनिक तरीका है, तो चलिए आज देखिए इसकी रेसिपी। सबसे पहले मसाला बनाएंगे। इसके लिए पैन में गरम करना है दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच बेसन। गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रख के हमें इस बेसन को भूनना है। चलाते हुए हम इसे भूनेंगे जब तक इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। paneerbhurji काफ़ी यूनिक तरीके से बनाई जाती है। बहुत ही कम इंग्रेडिएंट लगते हैं, लेकिन ये बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनके तैयार होती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जब बेसन का कलर हल्का सा चेंज हो जाए तब इसमें मसाले ऐड कर देंगे। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे और थोड़ा सा धनिया पाउडर। सभी मसालों को मिक्स करते हुए हम बेसन के साथ करीबन आधी मिनट के लिए और भून लेंगे, ताकि जो मसालों का फ्लेवर है, जो टेस्ट है, वो बेसन में बहुत ही अच्छे से आ जाए। बाद में हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा गर्म पानी। बेसन में गर्म पानी हम इतना ही ऐड करेंगे जिससे बेसन की एक अच्छी सी पेस्ट बन जाए, ताकि ना मसाले जलेंगे और ना ही बेसन। तो जब हम आगे paneerbhurji में से यूज़ करेंगे ना, उस टाइम पे भी काफ़ी इजी हो जाएगा। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे साइड पे रख देंगे। भुर्जी बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ ढाई सौ ग्राम फ्रेश पनीर, जिसे हम हाथों से इस तरह क्रम्बल कर देंगे। paneerbhurji में पनीर को कद्दूकस करने की या कट करने की कोई ज़रूरत नहीं रहती है। हाथों से इस तरह क्रम्बल करके ही हम इसे रेसिपी में यूज़ करेंगे। बिल्कुल ही मार्केट जैसा सॉफ्ट और परफेक्ट पनीर घर पे कैसे बनाते हैं उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, ज़रूर चेक कीजिएगा। पनीर तैयार है, अब तड़के की तैयारी करते हैं। कढ़ाई में गरम करेंगे तीन टेबलस्पून बटर और एक टेबलस्पून तेल। इसमें ऐड कर देंगे दो बड़ी साइज़ के प्याज जिसे हमने बारीक चॉप कर लिया है, एक बड़ी चम्मच जितना अदरक जिसे बारीक कट कर लिया है और दो से तीन एकदम तीखी वाली हरी मिर्च वो भी बारीक कटी हुई। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पर रख के हमें सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेना है जब तक इसमें से कच्चापन चला ना जाए। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब इसमें हम ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दो बड़ी साइज़ के टमाटर जिसे हमने चॉप कर लिया है। हल्का सा भूनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। यहाँ पर टमाटर को बहुत ज़्यादा गलाना या एकदम मैश नहीं कर देना है, बस हल्के से पक जाए, सॉफ्ट हो जाए उतना ही पकाएंगे। बस इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे बेसन का बनाया हुआ पेस्ट जिसे हमने अभी तैयार किया है। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से करीबन एक मिनट के लिए पका लेंगे ताकि सारे मसाले हैं वो अच्छे से घुल जाए। बाद में हम ऐड कर लेंगे पनीर।
पनीर आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, घर का बना हुआ फ्रेश यूज़ कर लीजिए या मार्केट से लाके भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करेंगे और इस टाइम पर हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक की क्वांटिटी ज़्यादा या कम कर सकते हैं। पनीर को भी मसाले में ग्रेवी के साथ अच्छे से भून लेंगे करीबन एक से डेढ़ मिनट के लिए और बाद में हम इसमें ऐड करेंगे करीबन एक कप जितना गर्म पानी। अमृतसर में ये paneerbhurji दूध में पकाई जाती है, लेकिन दूध की जगह पर मैं यहाँ पर गर्म पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो गर्म दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया और दो चम्मच जितनी फ्रेश क्रीम, एक बहुत ही अच्छे रिच टेस्ट के लिए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और चलाते हुए हम इसे करीबन और एक सवा मिनट के लिए पकाना है। इसे अब हम ऐसे खुला ही पकाएंगे ताकि हमने जो बटर या ऑयल डाला है वो अच्छे से ऊपर आ जाए। लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच कूटी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा और धनिया। कूटी हुई काली मिर्च को paneerbhurji में लास्ट में ही ऐड किया जाता है और उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो ये गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी paneerbhurji बनकर बिल्कुल तैयार है। अब इसे सर्व करते हैं। इसे सर्व कीजिए प्याज, नींबू, तीखी वाली हरी चटनी और ब्रेड के साथ। तो ये बहुत ही टेस्टी amritsaripaneerbhurji बनकर बिल्कुल तैयार है। आप भी ट्राई कीजिए और फीडबैक मुझे ज़रूर बताइए। रेसिपी और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, take care.